Hello students, welcome to my YouTube channel Kreative Human Education. तो दोस्तों आज के वीडियो में हम लोग क्वेश्चन नंबर 30 से आगे करेंगे। जिन लोगों ने पिछले वीडियोस नहीं देखे हैं उनको मैं ये बता दूं कि हम लोग DK Goel का chapter number 3 admission of a partner का बैक क्वेश्चन नंबर 29 बी तक पिछले वीडियो में हम लोगों ने कंप्लीट किया था और आज के वीडियो में हम लोग क्वेश्चन नंबर 30 से आगे करेंगे। इससे पहले के सारे वीडियोस के लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिए हुए हैं, तो आप लोग वहां से जा कर के देख सकते हैं। क्वेश्चन नंबर 30 हम लोग स्टार्ट करेंगे। क्वेश्चन रीड करेंगे। A and B are partners sharing profits in the ratio of four is to three. C is admitted into partnership and the new ratio is determined as three is to two is to one. तो ओल्ड रेशियो दिया हुआ है, नया रेशियो दिया हुआ है और सी एक नया पार्टनर आता है। C does not pay anything for his share of goodwill, तो वो गुडविल के लिए कुछ भी पैसे नहीं दे रहा है। और जिस दिन उसका admission होता है तो उस दिन फर्म की गुडविल 84,000 होती है। हमको जर्नल एंट्री पास करनी है। तो ओल्ड रेशियो दिया हुआ है, नया रेशियो दिया हुआ है। आइए सबसे पहले इसका Sacrificing Ratio हम लोग कैलकुलेट करेंगे। तो क्वेश्चन में जैसा हमको बताया था, अभी हम लोगों ने रीड भी करा है, ए और बी पुराना रेशियो फोर इस टू थ्री है और नया रेशियो हमारा three is to two is to one आ गया है। गुडविल फर्म की 84,000 है और सी हमारा नया पार्टनर बिजनेस में एडमिट किया जाता है। ठीक है, तो ज़रा हम लोग सैक्रिफाइसिंग देख लेते हैं। ए कितना सैक्रिफाइस कर रहा है, ये कैसे निकलेगा, बहुत सिंपल है। पुराना रेशियो ए का कितना है, फोर अपॉन सेवन। सेवन कैसे आया, फोर प्लस थ्री माइनस नया रेशियो हमारा कितना है, थ्री बाई सिक्स। सिक्स कैसे आया, थ्री प्लस टू प्लस वन। ठीक है, ये सब हम लोगों ने फ्रेंड्स बहुत डिटेल में पिछले वीडियोस में करा हुआ है। लिंक सारे डिस्क्रिप्शन में मैंने दिए हुए हैं, आप वहां से देख सकते हैं। इन दोनों का एलसीएम निकालेंगे तो 42 आ जाएगा और यहाँ पे इसको सॉल्व करेंगे तो 24 minus twenty one which is equal to three by forty two. ये ए का सैक्रिफाइस है। बी का हम निकालेंगे तो आएगा three by seven minus two by six which is equal to LCM 42 आया और यहाँ पे हमारा 7 में 6 टाइम्स जाता है। 42 को अगर हम 7 से डिवाइड करेंगे तो 6 आएगा और 6 को 3 से मल्टीप्लाई किया हमारा तो 18 आ जाएगा। 42 को 6 से डिवाइड करेंगे तो 7 आएगा और 7 को 2 से मल्टीप्लाई करेंगे तो 14 आ जाएगा, तो 4 बाई फोर्टी टू आ गया। ठीक है, अभी हमारा क्या हुआ है यहाँ पे, ये बी का आ गया। तो अब हम इसको अगर सैक्रिफाइसिंग इसको रेशियो फॉर्म में कन्वर्ट करेंगे तो three upon forty two is to four upon forty two which is equal to three is to four. ये हमारा क्या आ गया फ्रेंड्स, Sacrificing Ratio आ गया। ठीक है, अब क्या कहता है कि जिस दिन admission हुआ था उस दिन फर्म की गुडविल कितनी दी हुई थी, 84,000 दी हुई थी। तो इसमें सी का शेयर अगर हम निकालेंगे तो 84,000 इंटू सी का शेयर मतलब three is to two is to one, तो 1 का मतलब क्या हुआ वन बाई सिक्स, तो वन बाई सिक्स अगर हम करते हैं तो ये कितना आ जाएगा हमारा, ये हमारा आ जाता है 14,000, 14,000। ठीक है, अब ये 14,000 अगर वो कैश में नहीं ला रहा है तो क्या करेंगे हम लोग, बहुत सिंपल है, एंट्री हमारी क्या पास हो जाएगी, एंट्री हमारी पास होएगी C's current account debited to A's capital account to B's capital account. 14,000 उसको लाना था जो वो नहीं ला रहा है, और Sacrificing Ratio मतलब 6,000 और 8,000 यहाँ पे इस तरीके से लिख दिया जाएगा। अगर इससे आपको डिटेल में और चाहिए फ्रेंड्स तो पिछले वीडियो देख लीजिए, मैंने इस पार्ट को बहुत डिटेल में एक्सप्लेन करा है, एक अलग से सेपरेट वीडियो है when the partner does not brings his share of goodwill in cash and the goodwill all, यहाँ पे इस चीज़ को हम लोगों ने पहले करा हुआ है। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Question number 31, A and B are partners sharing profits in the ratio of three is to two. On 1st April 18, they admit C as a new partner for one by fourth share. C acquires 1/5 of his share from A. ठीक है, C जो है वो 1/5 शेयर सिर्फ A से ले रहा है। अब आगे कैसे करना है मैं बताता हूँ। Goodwill on C's admission is to be valued on the basis of capitalization of average profit of last 5 years. ठीक है, पिछले सालों का प्रॉफिट और लॉस दिया हुआ है और कुछ एडजस्टमेंट्स भी दिए हुए हैं। On 1st April 2018, the firm had assets 7 lakhs and liabilities two lakh twenty thousand. Normal rate of return 12% दिया है। C brings one lakh twenty-five thousand for his capital and is unable to bring goodwill in cash. Pass entries and calculate the new profit sharing ratio. तो इस केस में आइए फ्रेंड्स, सबसे पहले हम लोग क्या करते हैं, नया Profit Sharing Ratio calculate कर लेते हैं। ठीक है, तो क्वेश्चन क्या कह रहा है, ए और बी पार्टनर्स हैं, थ्री इज टू टू उनका रेशियो था, तो मतलब क्या हुआ three by five is to two by five, five कैसे आया, थ्री प्लस टू। सी नया पार्टनर है जिसको हम 1/4 शेयर दे रहे हैं। ठीक, C acquires 1/5 of his share, ध्यान रखिएगा 1/5 of his share from A. तो देखते हैं ए दे कितना रहा है, A will give 1/5 of कितना शेयर मिलना चाहिए था, one by four, which means one by five into one by four which is equal to, हम इसको आगे करेंगे तो ये वन बाई ट्वेंटी आ जाएगा। ठीक, ये कौन दे रहा है, ये ए दे रहा है। तो अगर इतना हिस्सा सी को मिलना ये है ठीक, इतने में से इतना ए दे दे रहा है तो बी कितना दे रहा है, कैसे पता लगेगा? भाई जितना सी को मिलना है उसमें से जितना ए ने उसको दिया वो माइनस कर दीजिए तो पता लग जाएगा बी कितना दे रहा है उसको। ठीक है, तो अभी हम कैसे करेंगे इसमें आगे, हम लिखेंगे बी विल गिव। कैसे पता लगेगा? भाई ये है पूरा और इतना ए ने दे दिया, तो अगर वन बाई फोर में से वन बाई ट्वेंटी हम माइनस कर देते हैं, एलसीएम कितना आ गया ट्वेंटी, फोर फाइव ज़ा, ठीक है, फोर फाइव ज़ा ट्वेंटी, फाइव वन ज़ा five minus one is equal to four by twenty is equal to one upon five. ये कौन दे दे रहा है? ये बी दे रहा है। अब just in case to make yourself sure, अपने आप को श्योर करने के लिए आप क्या करिए, ए ने जितना दिया और बी ने जितना दिया उसको आप क्या करिए, ऐड कर दीजिए। ये फोर आएगा यहाँ पे, ठीक है, फोर यहाँ पे, या आप चाहें तो इसको ऐसे फोर बाई ट्वेंटी भी रख सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं, क्योंकि ट्वेंटी ट्वेंटी है तो वो सॉल्व करने में इजी हो जाएगा। ठीक है, यहाँ चलिए हम फोर बाई ट्वेंटी कर देते हैं। एलसीएम कितना आया ट्वेंटी। ठीक है, अभी आप क्या करेंगे इस केस में, ये फोर बाई ट्वेंटी होगा आपका। ठीक है, तो इस केस में क्या हो जाएगा, one plus four is equal to five by twenty which is equal to one by four. अब ये देखिए ये और ये सही हो गया, इसका मतलब ए सही दे हिस्सा दे रहा है और बी भी सही हमने कैलकुलेट करा है। अब हम क्या करेंगे कि इतना देने के बाद ए के पास कितना बचा और बी के पास कितना बचा ये कैलकुलेट करेंगे। तो हम क्या करेंगे, एज न्यू शेयर, ए का पुराना शेयर थ्री बाई फाइव, ए ने अपने पास से दिया कितना वन बाई ट्वेंटी, एलसीएम कितना आ गया इस केस में ट्वेंटी, तो फाइव फोर ज़ा, ठीक है, एंड फोर थ्री ज़ा twelve minus one which is equal to eleven by twenty. A का नया शेयर आया, बीज न्यू शेयर, कैसे पता लगेगा? बहुत सिंपल है। अभी क्या दिया हुआ है, बी का पुराना शेयर टू बाई फाइव है और बी अपने पास से दे कितना दे रहा है, फोर बाई ट्वेंटी बी अपने पास से दे रहा है, तो ट्वेंटी एलसीएम, फाइव फोर ज़ा ट्वेंटी, फोर टू ज़ा eight minus four is equal to four by twenty. अब क्या करना है, आइए नया, अब सी का तो हमें मालूम है कितना दिया जा रहा है, तो हम क्या करेंगे इस केस में, ए बी सी कैसे निकलेगा, इलेवन अपॉन ट्वेंटी इज टू क्या करेंगे, four by twenty is to one by four. LCM common करा हमने ट्वेंटी, तो eleven is to four is to five, नया ratio eleven is to four is to five आ गया। ठीक है, अब ये करने के बाद हम क्या करेंगे फ्रेंड्स, हमको निकालना है Sacrificing Ratio, क्योंकि इसमें हमारा sacrificing ratio is equal to old ratio minus new ratio, ठीक है। तो ए का सैक्रिफाइस कैसे निकलेगा? ए का पुराना रेशियो थ्री अपॉन फाइव माइनस नया ratio eleven by twenty, LCM कितना आया ट्वेंटी, तो twelve minus eleven is equal to one by twenty आ गया। बी कितना सैक्रिफाइस करेगा? पुराना शेयर टू बाई फाइव, नया शेयर फोर बाई ट्वेंटी, एलसीएम कितना करेंगे ट्वेंटी, तो कितना हो जाएगा हमारा eight minus four is equal to four by twenty, ठीक है। So sacrificing ratio is equal to one by twenty is to four by twenty which is equal to one is to four. ये हमारा Sacrificing Ratio आ गया। अब आइए गुडविल हम लोग कैलकुलेट कर लेते हैं, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे दिया हुआ है कि पहले तो हम ऐसे मैंने लिख दिया है 14 का पचास हज़ार, पंद्रह ईयर 2014 का पचास है, पंद्रह का एक लाख बीस, साठ हज़ार लॉस हुआ है, ये हमने ऐसे लिख दिया है इसको, ठीक है। अब देख लेते हैं एडजस्टमेंट क्या दिया हुआ है। एडजस्टमेंट्स हमको ये बताते हैं कि पहले साल प्रॉफिट पचास हज़ार था, कोई एडजस्टमेंट नहीं है, तो रियल प्रॉफिट इस साल का हमारा क्या हो गया फिफ्टी थाउजेंड। दूसरा हमको क्या बताया है, प्रॉफिट है एक लाख बीस हज़ार including gain of forty thousand from the sale of fixed assets. तो ये एबनॉर्मल गेन है, ये क्या करा जाएगा, इसमें से माइनस कर देंगे, तो एक लाख बीस हज़ार में से चालीस हज़ार माइनस किया तो कितना आ गया हमारा एट्टी थाउजेंड आ गया। अब नेक्स्ट देखिए, लॉस ऑफ सिक्सटी थाउजेंड माइनस सिक्सटी थाउजेंड है, after charging loss by fire minus fifty thousand, ठीक है। अगर एबनॉर्मल लॉस है फ्रेंड्स, ठीक है, तो एबनॉर्मल लॉस हमारा ऐड कर दिया जाता है, तो माइनस सिक्सटी थाउजेंड में हम क्या कर देंगे, प्लस कर देंगे फिफ्टी थाउजेंड को, तो हमारा इस साल का सिर्फ लॉस कितना हुआ, टेन थाउजेंड हो गया, ठीक। उसके बाद क्या बताया हमको, एक लाख का लॉस हुआ है after charging voluntary retirement compensation of one lakh fifty thousand, ठीक है। तो minus one lakh plus one lakh fifty thousand कितना हो जाएगा हमारा, यहाँ पे फिफ्टी थाउजेंड आ जाएगा, ठीक है। यहाँ आप माइनस साइन लगा सकते हैं। उसके बाद लास्ट हमको प्रॉफिट बताया है एक लाख नब्बे हज़ार, तो वन लाख नाइन्टी थाउजेंड, इसमें कोई एडजस्टमेंट नहीं था तो वन लाख नाइन्टी थाउजेंड आ गया हमारा। अब हम क्या करेंगे, इसका टोटल करेंगे, टोटल कितना आया तीन लाख साठ हज़ार, ठीक, थ्री लाख सिक्सटी थाउजेंड हमारा आ गया। अब इसके बाद क्या होना है, बहुत सिंपल है, आइए सॉल्व करते चले जाते हैं। अब हमें निकालना है average profit. Average profit is equal to three lakh sixty thousand divided by number of years one two three four five, five से हम डिवाइड कर देंगे, कितना आ गया सेवेंटी टू थाउजेंड, सेवेंटी टू थाउजेंड आ गया। अब हमें निकालना क्या है, कैपिटल एम्प्लॉयड। कैपिटल एम्प्लॉयड हमारा कैसे निकलता है, कैपिटल एम्प्लॉयड हमारा निकलेगा असेट्स माइनस लाइबिलिटीज से। अब देखिए क्वेश्चन में यहाँ दिया है सात लाख रुपए असेट्स हैं और दो लाख बीस हज़ार हमारी लाइबिलिटी है, तो कैपिटल एम्प्लॉयड कैसे हो गया हमारा सेवन लैक्स माइनस टू लैक्स ट्वेंटी थाउजेंड। तो कैपिटल एम्प्लॉयड हमारा कितना आ गया, four lakh eighty thousand. Normal rate of return कितना दिया हुआ है फ्रेंड्स, 12%। ये सब बहुत डिटेल में मैंने पिछले चैप्टर में एक्सप्लेन करा है, लिंक सबका मैंने दिया हुआ है डिस्क्रिप्शन में। अब हमें क्या निकालना है, capitalise value of average profit is equal to average profit. Formula क्या होता है friends, average profit into hundred upon rate. इसको जब हम सॉल्व करेंगे तो सिक्स लैक्स हमारी फर्म की गुडविल आ गई। क्या आ गई फ्रेंड्स, ये गुडविल फर्म की। कब, जिस दिन नया पार्टनर सी हमारा ज्वाइन कर रहा था बिजनेस। अब आगे हम क्या करेंगे फ्रेंड्स, आगे नेक्स्ट हमारा क्या है, नहीं नहीं ये गुडविल नहीं आई है, sorry I am extremely sorry, ये गुडविल नहीं है, ये हमारा आया है capitalise value of average profit. ठीक है, ये हमारा आया है capitalised value of average profit. Goodwill हमारी आएगी, देखिए गुडविल हम क्या करेंगे, goodwill is equal to capitalise value minus net assets या कैपिटल एम्प्लॉयड। ठीक है, दोनों में से कोई भी चीज़ आप उसको बुला सकते हैं। देखिए फ्रेंड्स, होता क्या है कि वीडियो बनाने में डिफरेंस होता है और पढ़ाने में डिफरेंस है, तो थोड़ा सा चीज़ें कभी-कभी आगे पीछे हो जाती हैं। तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, कैपिटलाइज वैल्यू हमारी कितनी है, छः लाख माइनस नेट असेट कितना हमने कैलकुलेट करा था, चार लाख अस्सी हज़ार is equal to one lakh twenty thousand. ये हमारी आ गई गुडविल, किसकी, फर्म की। कब, जब नया पार्टनर एडमिट हो रहा था। तो आगे हम क्या करेंगे, C's share in goodwill calculate करेंगे, जो कि एक लाख बीस हज़ार आई है और सी का शेयर वन बाई फोर है हमारा। तो इसको जब हम सॉल्व करेंगे तो हमारा कितना आ जाएगा, थर्टी थाउजेंड। अब क्योंकि ये कैश में तो ला नहीं रहा है, तो इसकी जर्नल एंट्री हम क्या कर देंगे, जर्नल एंट्री हो जाएगी C's current account debited to A's capital account to B's capital account. Thirty thousand. Sacrificing ratio कितना था हमारा दिया, अभी हम लोगों ने कैलकुलेट करा, यहाँ पे Sacrificing Ratio हमारा आया वन इज टू, यहाँ पे देखिए वन इज टू फोर आया था, तो हम लिख देंगे यहाँ उसके हिसाब से जब हमने बांटा तो छः हज़ार और चौबीस हज़ार हमारा हो गया। ये हमारी जर्नल एंट्री हो गई। क्वेश्चन नंबर थर्टी टू रीड करते हैं, आइए।
P Q R share profits in the ratio five is to three is to two. S was admitted into partnership. S brings in 30,000 as his capital. S is entitled for 1/5 share in profit which he acquires equally from PQR. ठीक है, goodwill of the firm is to be valued at 3 years per purchase of last 4 years. ठीक है, अब देखिए फ्रेंड्स, ये क्वेश्चन बहुत सिंपल है। इसमें मैं आप लोगों को new profit sharing ratio calculate करना करा देता हूँ अभी अपने सामने। गुडविल कैसे कैलकुलेट होनी है, ये 4 साल का प्रॉफिट दिया है, चारों को आप ऐड करेंगे, 4 से डिवाइड कर देंगे और 3 से मल्टीप्लाई कर देंगे क्योंकि 3 इयर्स बोला है परचेज। ठीक है, तो आपकी गुडविल आ जाएगी। अब ये नई गुडविल आएगी, ये पुरानी गुडविल दी हुई है। ठीक है, पहले आप क्या करेंगे, पुरानी गुडविल पुराने पार्टनर्स पुराने रेशियो में आपस में बांट करके ख़त्म करेंगे। क्या एंट्री हो जाएगी, P's capital account debited, Q's capital account debited, R's capital account debited to goodwill. ठीक है, गुडविल के सामने 50,000 और पी क्यू आर के सामने लिखेंगे 50,000 को five is to three is to two के रेशियो में बांट करके ख़त्म कर देंगे। जो नई गुडविल आपने कैलकुलेट करी, जो नए पार्टनर के आने के टाइम पे है, उसमें एस का 1/5 शेयर निकालेंगे और उसकी फाइनल एंट्री आप क्या करेंगे, S current account debited to जो भी सैक्रिफाइसिंग पार्टनर्स होंगे। ठीक है, और आपको Sacrificing Ratio निकालना होगा। तो मैं इसमें नया रेशियो कैलकुलेट करने में आप लोगों की मदद कर देता हूं क्योंकि ये बहुत सिंपल क्वेश्चन है, पीछे इस तरीके के क्वेश्चन हम लोगों ने बहुत सॉल्व करे हैं। तो आइए इसका नया रेशियो कैलकुलेट कर लेते हैं। बोलता क्या है कि पी क्यू आर पार्टनर थे और ratio five is to three is to two दिया हुआ है। ठीक है, एस जो नया पार्टनर आ रहा है उसको 1/5 शेयर मिल रहा है which he is acquiring equally from P Q R. तो अभी क्या करेंगे, P will give 1/2 of 1/5, ठीक है, सॉरी 1/3 होगा ये, 1 प्लस 1 प्लस 1, ठीक, 3 इज इक्वल, तीन लोग हैं ना, हाँ, तो ये 1/15 आ गया। Q will give 1/3 of 1/5 which is equal to 1/15, of का मतलब multiply, and R will give 1/3 of 1/5 which is again is equal to 1/15। ठीक है, ये तो कितना कितना देना था इन लोगों ने दे दिया। आइए देखते हैं अब इनके पास बचा कितना है। ठीक है, बच्चों को अक्सर गलत दिक्कत यहीं आती नया रेशियो कैलकुलेट करने में, तो नया रेशियो ही मैं आप लोगों की मदद कर रहा हूँ यहाँ पे कैलकुलेट करने में। अभी हम क्या करेंगे, पीज न्यू शेयर ओल्ड कितना है पी का, फाइव अपॉन टेन, कितना दे दिया उसने वन बाई फिफ्टीन, एलसीएम कितना आया फिफ्टीन, तो fifteen minus two is equal to thirteen by thirty, ये पी का नया शेयर आ गया। क्यू का नया शेयर कैसे निकलेंगे, पुराना कितना है थ्री बाई टेन, उसने अपने पास से दे कितना दिया वन बाई फिफ्टीन, एलसीएम कितना आ गया थर्टी, ठीक है, यहाँ थर्टी एलसीएम आएगा थर्टी। तो यहाँ पे क्या करेंगे, टेन थ्री ज़ा और थ्री थ्री ज़ा nine minus one which is equal to eight by thirty. और उसके बाद आर का हम क्या करेंगे, आर हमारा है यहाँ पे पुराना शेयर आर का टू बाई टेन, आर अपने पास से दे कितना रहा है वन बाई फिफ्टीन, तो नीचे एलसीएम कितना आ गया thirty, six minus one is equal to five by thirty. तो न, नया रेशियो क्या बनेगा हमारा पी क्यू आर एस का नया रेशियो कैसे बन जाएगा, बहुत सिंपल है। पी का कितना आया थर्टीन बाई थर्टी, क्यू का कितना आ रहा है एट बाई थर्टी, आर का कितना आ रहा है फाइव अपॉन थर्टी, और एस का हमने कितना देना है उसको भाई, एस को हमें वन बाई फाइव देना है। कॉमन डिनोमिनेटर करा थर्टी, तो thirteen is to eight is to five is to six, तो new ratio thirteen is to eight is to five is to six, ये हमारा आ गया, ये नया रेशियो आया। इसके बाद आप क्या करेंगे, Sacrificing Ratio निकालेंगे। Sacrificing Ratio निकालने के बाद क्या करेंगे आप, फर्म की गुडविल कैलकुलेट करेंगे, मैंने आपको बताया। उस गुडविल में एस का शेयर निकाल लेंगे, ठीक है, पुरानी गुडविल बांट करके ख़त्म करेंगे, एंट्री भी बता दी है मैंने, तो ये क्वेश्चन आपका हो जाना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखते हैं, Question number 33, X Y are partner sharing profits in the ratio three is to two, goodwill appears in balance sheet 60,000। पुरानी गुडविल है, क्या करना है फ्रेंड्स, पुराने पार्टनर सैक्रिफाइस पुराने रेशियो में बांट करके खत्म करेंगे। एंट्री क्या हो जाएगी, X capital account debited, Y capital account debited to goodwill, किस रेशियो में बटेगी थ्री इज टू टू, खत्म यहां तक हो गया। Z is admitted for one fourth share in profit, one fourth share in profit है, आगे कुछ बताया नहीं है। Total goodwill of the firm is valued at two lakhs, ठीक है, तो ये दो लाख में Z का नया शेयर निकाला जाएगा, दो लाख का वन बाई फोर आप कर देंगे, जितना भी आता है Z का, ठीक है, वो आप उसको दे निकाल लेंगे इसमें। इसके जैसे कि अगर ये देखिए टू लैक्स है डिवाइडेड बाई फोर, तो फिफ्टी थाउजेंड आ गया इसका, कितना आया फिफ्टी थाउजेंड। ये फिफ्टी थाउजेंड हमारा जो एंट्री करी जाएगी वो क्या हो जाएगी हमारी एंट्री इस केस में हमारी होगी, कौन नया आ रहा है जेड, तो Z's current account debited to X capital account to Y's capital account. Z के सामने पचास हज़ार और एक्स और वाई के सामने Sacrificing Ratio में पचास हज़ार बढ़ जाएगा। आइए इस केस में जनरली प्रॉब्लम क्या आती है भाई, नया रेशियो कैलकुलेट करना। वैसे बहुत ईजी है इस केस का नया रेशियो कैलकुलेट करना, लेकिन फिर भी मैं सिर्फ नया रेशियो आप लोगों को बता देता हूं तो आप लोग आगे कर लेंगे। क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री है ये, और थर्टी थ्री में पुराना रेशियो एक्स और वाई का दिया हुआ है थ्री इज टू टू।
Z नया आ रहा है जिसको वन फोर्थ शेयर देना है, ठीक है। अभी कैसे करेंगे, टोटल प्रॉफिट वन मान लीजिए, वन में से वन फोर्थ निकाल दिया तो one upon one minus one upon four which is equal to four, four minus one is equal to three by four. तो एक्स न्यू शेयर कैसे निकलेगा भाई, पुराना क्या है three by five into three by four, कितना आ जाएगा नाइन बाई ट्वेंटी, ये एक्स का नया आ गया। वाई इज न्यू शेयर कितना हो जाएगा फ्रेंड्स, हमारा वाई का नया शेयर है टू बाई फाइव इंटू बचा हुआ three by four is equal to <coughs> sorry six by twenty. अब नया रेशियो कैलकुलेट कर लीजिए, कैसे आया, X Y Z is equal to nine by twenty is to six by twenty is to one by four. L C M twenty, nine is to six is to कितनी फाइव टाइम्स जाएगा, तो nine is to six is to five नया रेशियो आया। इसके बाद आपको क्या करना है, Sacrificing Ratio करना है। Sacrificing Ratio निकालने के बाद आपको क्या करना है, ये जो गुडविल पहले से है इसको बांट करके ख़त्म करेंगे पुराने पार्टनर्स में, और नई गुडविल में नए पार्टनर का हिस्सा निकालेंगे, और फिर उसके बाद आप क्या करेंगे, उसको एंट्री पास करेंगे। क्या एंट्री आपकी क्या हो जाएगी, Z's current account debited to A's cap to X capital account to Y's capital account. पचास हजार उसकी वैल्यू आई थी और पचास हजार किस रेशियो में बढ़ जाएगा, पचास हजार आपका बढ़ जाएगा Sacrificing Ratio में, जो आप कैसे निकालेंगे, old ratio minus new ratio. Next question हम लोग देखते हैं फ्रेंड्स, बहुत इजी क्वेश्चंस हैं ये सब। मैं जनरली एक एक चीज़ सॉल्व करता हूँ, लेकिन मुझे लग रहा है ये बहुत ही ईजी पार्ट है, इसलिए मैं इसको पूरा पूरा नहीं सॉल्व कर रहा हूँ। तो यहाँ पे क्या है, question number thirty four, X Y Z were partner sharing profits and losses as X one half, one third, one sixth. From first April agreed to admit A into partnership for one sixth for profit which he acquires equally from X and Y. चलिए पहले हम इसका नया रेशियो आप लोगों को कैलकुलेट करके बता देते हैं, फिर उसके बाद हम लोग आगे की चीज़ मैं बता दूंगा कैसे करना है, क्योंकि बहुत ईजी ये भी क्वेश्चन है। Question number thirty four, question number thirty four में एक्स को शेयर मिल रहा है वन बाई टू, वाई को शेयर मिल रहा है वन बाई थ्री और जेड को शेयर मिल रहा है वन बाई सिक्स। ठीक है, एक बंदा नया ए आता है जिसको वन बाई सिक्स देना है, जो कि एक्स और वाई से लेगा इक्वली, यही तो कह रहा है और तो कुछ कहा ही नहीं है। तो पहले हमको पुराना रेशियो निकालना पड़ेगा, वो कैसे निकलेगा, एक्स वाई जेड, ये है one by two is to one by three is to one by six, L C M six, two three ज़ा सिक्स होगा, three is to two is to one. तो पुराना ratio three is to two is to one हमारा पुराना आ गया। अब ये ए भाई साहब को वन सिक्स्थ देना है, जो कि एक्स और वाई वन इज टू वन में दे रहे हैं, जेड कुछ नहीं दे रहा है। तो कैसे करेंगे हम, X will give One by two of one by six which is equal to one by two into one by six which is equal to one by twelve. Y will give one by two, one by two कैसे आया भाई? One by two, one by two, two कैसे आया? वन प्लस वन, ठीक है। तो of one by six which is equal to one by two into one by six is equal to one by twelve. तो एक्स और वाई ने one by twelve, one by twelve दे दिया। अब एक्स के पास बचा कितना? एक्स न्यू शेयर, पुराना कितना है? थ्री बाई सिक्स, दे कितना दिया? वन बाई ट्वेल्व, एलसीएम कितना आया? ट्वेल्व, सिक्स टू ज़ा थ्री टू ज़ा six minus one which is equal to five by twelve. Y is new share, पुराना कितना है वाई का भाई? Two by six, one by twelve वो अपने पास से दे दे रहा है भाई, जितना दे रहा है माइनस कर दोगे, जितना बचेगा यही हमारा क्या हो जाएगा, उसका बचा हुआ नया शेयर हो जाएगा। तो एलसीएम अगर हम निकालेंगे तो ट्वेल्व आ जाएगा, ट्वेल्व को सिक्स से डिवाइड करेंगे तो टू टाइम्स जाएगा, टू को टू से मल्टीप्लाई कर दिया तो फोर आ गया, ट्वेल्व में ट्वेल्व डिवाइड हुआ वन टाइम, वन में वन मल्टीप्लाई हुआ वन, तो कितना आ गया? थ्री बाई ट्वेल्व। अब हम नया रेशियो निकाल लेंगे एक्स वाई जेड और ए। तो एक्स का नया रेशियो फाइव बाई ट्वेल्व, वाई का नया रेशियो थ्री बाई ट्वेल्व, जेड का नया रे, पुराना ही रेशियो रहेगा क्योंकि वो तो कुछ दे नहीं रहा है, और जो नया आ रहा है उसका वन बाई सिक्स। एलसीएम ट्वेल्व आ गया, ट्वेल्व में ट्वेल्व वन टाइम गया, फाइव और वन मल्टीप्लाई हुआ फाइव आ गया, ट्वेल्व में ट्वेल्व वन टाइम गया, वन और थ्री थ्री आ गया, सिक्स टू ज़ा ट्वेल्व होता है, टू और वन टू, सिक्स टू ज़ा ट्वेल्व होता है, टू एंड वन मल्टीप्लाई हुआ तो टू, तो नया ratio five is to three is to two is to two, ये हमारा नया रेशियो निकल करके आ गया। अब क्या करोगे तुम लोग, देखो फ्रेंड्स इसके बाद कुछ नहीं करिए, इसके बाद आप सिर्फ एक सिंपल निकालेंगे Sacrificing Ratio. वो कैसे निकलता है? Old ratio minus new ratio. ये तो आप लोगों को मालूम ही है, इतने क्वेश्चंस में हम लोग सॉल्व कर चुके हैं। अब क्या करना है, कुछ नहीं करना है यार, उसके बाद बहुत सिंपल है। देखो कहता क्या है कि and bring fifty thousand as his capital, पचास हज़ार रुपये कैपिटल ला रहा है, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है, और बीस हज़ार as his premium for goodwill लेकर के आ रहा है, ठीक, ये twenty thousand he is bringing as his premium for goodwill. तो इस केस में क्या हो रहा है, premium for goodwill and paid his capital money, but in respect of premium for goodwill he could bring only fifteen thousand, ठीक है। चलिए नई चीज़ है, मैं आप लोगों को बता देता हूँ कैसे होगा। अच्छा एक काम करिए, थर्टी फोर आप लोग खुद से एक बार ट्राई करिए, थर्टी फाइव मैं पूरा बताऊंगा तो आपको थर्टी फोर बहुत, आप थर्टी फोर भी कर लेंगे, ठीक है। आइए थर्टी फाइव कर लेते हैं। A and B are partners sharing profits in the ratio five is to three. They admit C into the firm. ये दोनों सेम है फ्रेंड्स, और ये मैं पूरा सॉल्व करने वाला हूं तो ध्यान से सुनिएगा पूरा।
तो, अ, यहाँ पे कहता है they admit C into the firm three by tenth profit which he takes two by tenth from A and one by tenth from B and brings one lakh fifty thousand as premium in cash and out of his share three lakh ninety thousand. Goodwill account does not appears in the book. A and B give journal entries and new ratio of A B and C. तो सबसे पहला काम हमारा क्या होने वाला है दोस्तों, यहाँ पे नया रेशियो कैलकुलेट करना। चलो हम लोग करेंगे 35, ध्यान से देखिए तभी आप 34 कर पाएंगे, वरना नहीं कर पाएंगे आप 34। फाइव इज टू थ्री ए और बी का है और सी जो हमारा नया आ रहा है उसको थ्री बाई टेंथ शेयर देना है। तो ए दे रहा है टू बाई टेंथ, ठीक, और बी दे रहा है वन बाई टेन, ठीक है। तो just in order to confirm कि सी को पूरा शेयर मिल रहा है, two by ten plus one by ten is equal to three by ten, यही मिलना था, तो ये हो गया। अब हम क्या करेंगे, एज न्यू शेयर, तो भाई ए का पुराना कितना है, फाइव अपॉन एट, कैसे आया five upon eight, three upon eight, ठीक है, एट कैसे आ रहा है, फाइव प्लस थ्री, ठीक। फाइव अपॉन एट में से ए ने दे कितना दिया, ए अपने पास से भाई साहब टू बाई टेन दे दे रहे हैं, तो एलसीएम हमारा इस केस में क्या हो जाएगा, फोर्टी, फोर्टी को एट से डिवाइड करेंगे तो फाइव टाइम्स जाएगा, और फाइव को फाइव से मल्टीप्लाई किया तो ट्वेंटी फाइव, यहाँ टेन, फोर्टी को टेन से अगर हम डिवाइड करेंगे तो फोर टाइम्स जाएगा, फोर को टू से मल्टीप्लाई किया तो एट, कितना आ गया सेवनटीन अपॉन फोर्टी। फिर क्या करेंगे, B's new share, B's new share हमारा क्या है, थ्री बाई एट माइनस दे कितना दिया वन बाई टेन, फिर एलसीएम कितना आया फोर्टी, तो फोर्टी को एट से अगर हमने डिवाइड कर दिया तो कितनी बार फाइव टाइम्स, और फाइव को थ्री से मल्टीप्लाई किया fifteen minus one which is equal to fourteen by forty. और सी का शेयर ऑलरेडी दिया हुआ है, तो अब इस केस में हम क्या करेंगे फ्रेंड्स, नया रेशियो कैलकुलेट कर देते हैं जल्दी से। क्या हो जाएगा नया रेशियो हमारा, A is to B is to C is equal to seventeen upon forty is to fourteen upon forty is to three upon ten, ठीक है। तो ये आ गया हमारा फोर्टी एलसीएम आ गया, तो seventeen is to fourteen is to twelve which is equal to seventeen is to fourteen is to twelve, नया ratio, this is our new ratio. अब हमको क्या निकालना है, Sacrificing Ratio निकालना है, जो कि हमारा, देखिए चलिए हम नेक्स्ट अब इसके बात करते हैं, Sacrificing Ratio निकाल लेते हैं यार, यहाँ लिखता हूँ मैं Sacrificing ratio old minus new. तो चलिए आइए पहले देखते हैं ए कितना सैक्रिफाइस कर रहा है, ए का पुराना फाइव अपॉन एट, दे कितना दिया सेवनटीन बाई फोर्टी, एलसीएम निकालेंगे तो फोर्टी आ जाएगा, तो एट में फाइव टाइम्स गया, फाइव फाइव ज़ा twenty five minus seventeen which is equal to eight upon forty. B कितना सेक्रीफाइस कर रहा है, थ्री अपॉन एट पुराना था उसका, इलेवन बाई फोर्टी दे दिया, तो फोर्टी हमारा आ गया एलसीएम, एट में फाइव टाइम फाइव थ्री ज़ा fifteen minus eleven which is equal to four by forty, तो कितना आया eight upon forty is to eleven sorry four by forty which is equal to eight is to four, और काट दो इसको तो फोर टू ज़ा एट और फोर वन ज़ा फोर, तो Sacrificing Ratio हमारा आ गया टू इज टू वन। ठीक है, अब देखिए, देखने वाली चीज़ इसमें जो मेन चीज़ समझना है जिससे आप पिछला क्वेश्चन भी कर पाएंगे, पूरे फर्म की जो गुडविल है, ठीक है, वो यहाँ पे दी हुई है थ्री, ही suppose to bring three lakh ninety thousand, उसको 3,90,000 लाना था, लेकिन वो कैश में सिर्फ 1,50,000 ही ला पा रहा है। तो कितना वो नहीं ला पा रहा है, 2,40,000 और लाना था जो कि वो नहीं लेकर के आ पाया। अब इसकी जर्नल एंट्री हम क्या करेंगे, बहुत सिंपल है। एंट्री सबसे पहले जो पैसा लाया उसको करो, bank account debited to premium for goodwill account. कितना पैसा ला रहा है वो, वो लाया सिर्फ 1,50,000 है, तो बस 1,50,000 लिख दो यार, इतना वो लाया है। ठीक है, अब क्या करेंगे, दूसरी एंट्री हम क्या कर देंगे, premium for goodwill account debited, कितना नहीं ला पा रहा है, 2,40,000। कौन है ये, ये है C, C's current account debited to A's capital to B's capital account. ठीक है, कितना लाया, 1,50,000 ले आया, कितना नहीं लाया, 2,40,000 नहीं लाया, टोटल 3,90,000। तो ये 3,90,000 अगर हम बांट देते हैं Sacrificing Ratio में, मतलब टू बाई थ्री और वन बाई थ्री, तो ये मिलेगा ए के उसमें और ये जाएगा बी के उसमें। तो ए को मिला कितना, 2,60,000 और बी को मिला कितना, 1,30,000। तो 2,60,000 और 1,30,000, ये हो गया हमारा। ध्यान रखिएगा जो वो नहीं लाता वो उसके करंट अकाउंट से एडजस्ट कर लिया जाता है। तो दोस्तों आज हम लोगों ने कंप्लीट करा यहाँ पे क्वेश्चन नंबर 35। अब आप 35 मैंने आपको बता दिया, तो 34 अब आप कर लेंगे। 36 में हमारा गेनिंग रेशियो आता है, तो वो हम लोग कल स्टार्ट करेंगे। 36, 37, 38 ये हम लोग कल करेंगे, और फिर उसके बाद गेनिंग रेशियो पहले मैं एक्सप्लेन करूंगा, उसके बाद ये क्वेश्चंस करेंगे, और फिर revaluation of assets and liabilities उसके आने वाले दिन में हम लोग करेंगे। तो दोस्तों आज के वीडियो में हम लोगों ने कवर किया क्वेश्चन नंबर 30 से लेकर के क्वेश्चन नंबर 35, और कल उसके आगे करेंगे। अगर आपको कहीं भी कोई भी डाउट होता है तो प्लीज़ मुझसे कमेंट करके पूछिएगा, मेरी पूरी कोशिश होगी आपके सारे डाउट्स को क्लियर करने। सो फ्रेंड्स, कल फिर मुलाकात होगी, तब तक के लिए बाय बाय।